नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबर की ओर।
बरसात खत्म होने के बाद भी शहर के नागरिकों को डेंगू से राहत नहीं मिल पा रही है। हालात यह है कि उक्त बीमारी वर्ष 2018 का रिकॉर्ड तोड़ने पर आमादा है। 2018 में जनवरी से दिसंबर के बीच डेंगू के 825 मरीज सरकारी आंकड़ों में दर्ज किए गए थे। इस साल पाँच नवंबर तक मरीजों की संख्या सात सौ उनसठ पहुंच चुकी है। चिकित्सकों का कहना है कि मच्छरों से राहत न मिल पाने के कारण डेंगू के नए मरीज रोजाना मिल रहे हैं। इधर चिकनगुनिया के मरीजों की संख्या शतक के करीब पहुंच चुकी है। गत वर्ष चिकनगुनिया के 34 मरीज मिले थे, जबकि इस वर्ष उक्त अवधि में आंकड़ा बढ़कर संतानवे पहुंच गया है। जिला मलेरिया अधिकारी डॉक्टर आर के पहारिया ने कहा कि घरों में रखे गमले, पानी की टंकियां, कूलर, कंटेनर, फ्रिज आदि का पानी समय से नहीं बदला जा रहा है, जिसके चलते मच्छरों के लार्वा को पनपने की जगह मिल रही है। नागरिकों की जागरूकता से मच्छरजन्य बीमारियों की रोकथाम संभव है। जिला मलेरिया विभाग द्वारा त्योहार से पहले किए गए सर्वे में साढ़े तीन हजार से ज्यादा घरों में मच्छरों के लार्वा पाए गए थे। सर्वे टीम ने लार्वा का विनिष्टीकरण करते हुए नागरिकों को मच्छरों की रोकथाम के उपाय बताए थे।
हम दिखाते रहे खबर आपको, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।